हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी। चलिए इस वीडियो में हम समझेंगे Class 7th की Worksheet No 17, जो कि 20th of September 2021 की WORKSHEET है और आज का सब्जेक्ट है गणित और जो टॉपिक हम पढ़ने वाले हैं वो है घात तथा घातांक के नियम। तो सबसे पहले हम इस WORKSHEET में समझेंगे कुछ नियमों को और उसके आधार पर हमें कुछ प्रश्नों को हल करना है। जैसे मान लो हमें एक उदाहरण दे रखा है चार की घात दो गुणा में चार की घात तीन। तो जब दो संख्याएं हमें गुणा में दे रखी हैं और उनके कुछ घात लिखे हुए हैं तो हम क्या कर सकते हैं, और ये दोनों संख्याएं सेम होनी चाहिए। नहीं कि देखो इसका जो आधार है और इसका आधार है वो सेम है, दोनों में चार चार है, और जो घात है वो अलग भी हो सकती है या एक जैसी भी हो सकती है। तो इसका मतलब कोई भी एक संख्या चार की घात दो गुणा चार की घात तीन, इसको अगर हम सरल करके लिखना चाहें तो क्योंकि आधार सेम है तो इसको हम एक ही बार लिखेंगे और इन दोनों जो घात है उनको जोड़ देंगे, दो जमा में तीन। तो इसका मतलब इसका आंसर आ जाएगा सिंपल चार की घात पाँच। ठीक है, यानी कभी भी दो संख्याएं जब गुणा में हैं तो उनके घात हमेशा जमा हो जाएंगे। जैसे कि हमें यहाँ पे एक उदाहरण के तौर पे बता रखा है, ए की घात m गुणा में ए की घात n को हम सिंपल ए की घात m जमा n लिख सकते हैं। लेकिन अगर हमें यही प्रश्न ऐसे दिया होता कि चार की घात दो जमा में चार की घात तीन, तब इसको हम चार की घात दो जमा में तीन नहीं लिख सकते। ठीक है, क्यों? क्योंकि अब यहाँ पे जमा का निशान है, गुणा का निशान नहीं है। ठीक है, अब इसके बाद हम देखते हैं दूसरा नियम। इसमें हमें क्या करना है, भाग का नियम दे रखा है। जैसे मान लो चार की घात है पाँच, भाग में चार की घात दो, तो अगर ये भाग दे रखा है तो इसका मतलब अब हम घात को घटाएंगे, पाँच घटा में दो, यानी जो आधार है वो तो हम एक ही बार लिखेंगे और घात को घटाएंगे। और कब घटाएंगे, जब बीच में कौन सा निशान दे रखा है, भाग का। तो आपको ध्यान रखना है कि जब भी भी दो संख्याओं के बीच में गुणा का निशान है तो घात की संख्याएं जुड़ जाएंगी, और अगर भाग का निशान है तो घात की संख्याएं घटा हो जाएंगी। ठीक है, ये दो नियम हमने पढ़ लिए। अब थर्ड नियम हम देखते हैं। जैसे मान लो पाँच की घात है दो और इस पूरे की घात हमें दे रखा है मान लो तीन, तो इस केस में अब ये दोनों घात गुणा हो जाएंगी, यानी पाँच की घात दो गुणा में तीन, यानी पाँच की घात आ जाएगा छः। इसको याद करने का एक सिंपल तरीका है, पाँच की घात दो है और उस ब्रैकेट में तीन है, और ब्रैकेट का मतलब अगर हम दो ब्रैकेट तीन लिखते हैं तो इसका मतलब गुणा ही होता है, तो ब्रैकेट को अगर हम खोलेंगे तो ये दोनों संख्याएं गुणा में हो जाएंगी। तो कभी भी जब घात की घात लगा रखी हो ऐसे ब्रैकेट में तो वो घात आपस में गुणा हो जाती हैं, हमेशा ध्यान रखना। ठीक है, अब इसके बाद है कि अगर दो अलग अलग संख्याएँ दे रखी हैं, मतलब कि आधार की संख्याएँ ही अलग हैं, एक पाँच है और दूसरा चार है, लेकिन इनकी जो घात है वो बराबर हैं, तो अब हम क्या करेंगे, इन दोनों को गुणा कर देंगे, पाँच गुणा में चार और दोनों की घात हम तीन लगा देंगे। पाँच गुणा चार आ जाएगा बीस और बीस की घात आ जाएगा तीन, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है कि अगर आधार अलग अलग है और घात एक जैसे हैं तो इनको आपस में भी हम गुणा कर सकते हैं। और अगर यही संख्या अगर हमें भाग में दे रखी है, जैसे मान लो नौ की घात तीन है, भाग में तीन की घात तीन है, तो हम क्या कर सकते हैं, नौ बटे में तीन यानी नौ बटे में तीन और इस पूरे की घात हम तीन यानी घात को एक साथ ले सकते हैं। और नौ और तीन को भाग करेंगे तो तीन एकम तीन, तीन तिया नौ होता है, तो तीन की घात तीन आ जाएगा, ठीक है। और तीन की घात तीन को अगर हम खोलना चाहें तो तीन गुणा तीन गुणा तीन यानी कि कितना आ जाएगा, सत्ताईस आ जाएगा। इस तरीके से भी लिख सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा एक नियम हमें और समझना है कि कोई भी संख्या है, चाहे मान लो वो पाँच हज़ार ही क्यों नहीं है, क्यों ना हो, अगर इस पूरे की घात ज़ीरो है तो इसका आंसर आ जाएगा वन। अगर मान लो है पंद्रह, पंद्रह की घात है ज़ीरो तो उसका भी मान आ जाएगा वन। यानी कि कोई भी संख्या अगर उसकी घात ज़ीरो है तो उसका आंसर वन ही आएगा, चाहे आधार में यहाँ पे कोई भी संख्या क्यों ना हो, ठीक है। अब इसके आधार पर हमें क्या करना है, कुछ प्रश्नों के उत्तर लिखने हैं। तो देखिए सबसे पहले हमें कह रखा है निम्नलिखित में से प्रत्येक को सरल करके घातांक के रूप में व्यक्त करें। तो जैसे पहला प्रश्न है p की घात तीन गुणा में p की घात दो। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, क्योंकि आधार एक जैसा है तो आंसर आ जाएगा p की घात तीन जमा में दो, यानी कि p की घात कितना आ गया, तीन जमा में दो आ जाएगा पाँच। तो सेम आपको बस यही करना है, सेम यही स्टेप आएगा, इसके अलावा कुछ एक्स्ट्रा नहीं लिखना है। ये आ जाएगा पहले प्रश्न का उत्तर। अब हम देखेंगे दूसरा प्रश्न। तो दूसरे प्रश्न में हमें दे रखा है घटा चार की घात दस गुणा में घटा चार की घात, सॉरी दस नहीं सौ है, सौ और बीस। अब क्योंकि आधार सेम है तो हम घटा चार एक बार लिख सकते हैं और ऊपर घात है सौ और बीस। अब क्योंकि यहाँ पे गुणा का निशान था तो हम बीच में यहाँ पे जमा का निशान लगा देंगे, तो आंसर आ जाएगा घटा चार की घात सौ जमा में बीस यानी कि एक सौ बीस। ये आंसर आ जाएगा सेकेंड क्वेश्चन का, ठीक है। और इसके अलावा कुछ नहीं लिखना, बस इसके बाद आप ये लिखेंगे और उसके बाद ये लिखेंगे और इस तरीके से हमारा दूसरा प्रश्न भी हल हो जाएगा। अब हम देखेंगे ये वाला प्रश्न, इसमें हमें भाग दे रखा है। देखो आधार एक जैसा है, घात अलग अलग है, पर यहाँ पे भाग में संख्या है। तो अब क्या करेंगे, घात को, सॉरी, आधार को तो हम एक ही बार लिखेंगे और घात क्या करेंगे, पंद्रह घटा में तेरह, यानी इस घात में से इस घात को घटा देंगे तो आंसर आ जाएगा बीस की घात दो। इसको अगर आप और ज़्यादा खोलना चाहो तो बीस गुणा में बीस लिखोगे, जिसका आंसर कितना आ जाएगा, चार सौ। ठीक है, अब हम देखते हैं इसका सेकंड पार्ट। सेकंड पार्ट में कह रखा है सात की घात तेरह भाग सात की घात दस, तो इसका आंसर कितना आ जाएगा, सात की घात तेरह घटा में दस, यानी आंसर कितना आएगा, सात की घात तीन। और सात की घात तीन को अगर आप खोलना चाहें तो सात गुणा सात गुणा सात भी लिख सकते हैं, जिसका आंसर आ जाएगा सात गुणा में सात फोर्टी नाइन इंटू में सेवन। इसको एक बार और गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा, थ्री थ्री फोर थ्री ये आ जाएगा। चलो मैं नीचे लिख देती हूँ थ्री फोर थ्री, गुणा करने पे ये आंसर आता है। यानी सात की घात तीन आप डायरेक्टली भी याद कर सकते हैं कि वो किसके इक्वल होता है, थ्री फोर्टी थ्री के इक्वल होता है। अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, जिसमें कह रखा है छः की घात कितना है, दो और उसकी घात दस। तो सिंपल हम यहाँ से ब्रैकेट हटाएंगे और दोनों घात को गुणा कर देंगे, यानी छः की घात आ जाएगा बीस। ठीक है, ये हो गया पहले का आंसर। अब सेकंड का देखें तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, सात की घात पचास गुणा में दो, यानी सात की घात कितना आ जाएगा, सौ। बस इतना सही आंसर है इसका। अब हम देखेंगे नेक्स्ट पार्ट, यहाँ पे है ए की पावर टू, ए की घात दो गुणा टी की घात दो। अब यहाँ देखो घात बराबर है जबकि ये संख्या अलग अलग है, तो हम क्या करेंगे, ए गुणा में टी दोनों को लिखेंगे और दोनों की इकट्ठे की घात लगा देंगे दो, और ए और टी को गुणा करके हम ए टी भी लिख सकते हैं, ए टी और इस पूरे की घात दो। पर ध्यान रखना इसको आप ए टी की घात दो ऐसे मत लिखना, क्योंकि इसका मतलब हो जाएगा कि ये घात दो सिर्फ टी के साथ है, ए के साथ नहीं है। तो जब दो संख्याएं होंगी तो आप ऐसे ब्रैकेट लगा के लिखेंगे जिससे समझ में आए कि ये जो घात है वो दोनों संख्याओं के साथ है। ठीक है, अब इसके बाद यहाँ पे देखो, यहाँ पे भी आधार अलग अलग है और घात एक जैसे हैं, तो हम लिखेंगे घटा दो गुणा में घटा तीन और इस पूरे की घात क्या लगा देंगे, चार। तीन दूनी होता है छः और घटा घटा आ जाएगा जमा, तो छः की घात आ जाएगा चार। तो ये आ जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। अब हम बढ़ते हैं हमारे अगले प्रश्न की तरफ, जिसमें हमें देखो अगेन घात हमें सेम दे रखी है लेकिन आधार अलग अलग है। तो अब क्या करेंगे, दो बटे में बी और इस पूरे की घात क्या आ जाएगा, पाँच। अब क्योंकि यहाँ पे भाग है तो हमने यहाँ पे दो और बी को भाग में लिख दिया है, दो बटे बी। बस इसके आगे इसको सॉल्व नहीं कर सकते हैं तो यहीं पे छोड़ देंगे।
अब इसका अगर हम सेकंड पार्ट देखें तो यहाँ पे हम लिखेंगे पाँच बटे में घटा दो और पूरे की घात कितना आ जाएगा छः। अगर आप चाहें तो इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, घटा पाँच बटे दो और पूरे की घात छः। ठीक है, तो ये थी आज की हमारी मैथ्स की worksheet. आई होप आपको इसके पांचों नियम अच्छे से समझ में आ गए होंगे और इसके आधार पर जो हमने प्रश्नों के उत्तर लिखे हैं वो भी आपको अच्छे से समझ में आ चुके होंगे। एंड अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो उसको लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.